दोस्तो पैसे कमाना आसान है जो हर कोई करता है लेकिन पैसो को मेनिफेस्ट करना पैसो को आकरशित करना मुश्किल है और इसे हर कोई नहीं कर पाता अमेरिकन ओथर और मोटिवेशनल स्पीकर जैक कैनफिल्ड ने पैसो को आकरशित करने के तीन तरीके बताए हैं जो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी चाते हैं कि आप अपने जिंदगी में बहुत सारा पैसा कमाएं और अपनी जिंदगी को खुशाल बनाएं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना और कमेंट में लिखना तो चलिए शुरू करते हैं American author और motivational speaker Jack Canfield के बताए हुए तीन तरीके जो पैसो को आकरशित करते हैं जिसमें पहला तरीका है identify your limited beliefs about money पैसो को आकरशित करने के लिए सबसे पहले आपको अपने belief system को बदलना होगा बचपन से ही हमें पैसो के बारे में बहुत सारी चीज़े सिखाई जाती हैं जैसे पैसे पेड़ पर नहीं उप्ते पैसा कमाना बहुत मुश्किल है पैसो से खुशिया नहीं खरी दी जा सकती कोई इंसान अमीर हो सकता है या फिर अच्छा इंसान हो सकता है लेकिन अमीर और अच्छा इंसान एक साथ नहीं हो सकता आपको इन सारे belief system को बदल कर ये सोचना होगा कि इस ब्रह्मान में पैसो की unlimited supply है और आप जितना चाहे उतना पैसा कमा सकते हो दोस्तो जैक कैनफिल्ड कहते हैं कि एक सही belief system बनाने के लिए आपको positive affirmation का इस्तमाल करना चाहिए जैसे कि मैं बहुत सारे पैसे कमा रहा हूँ, मैं आभारी हूँ कि मेरे जीवन में पैसा इतनी जल्दी आ रहा है मैं धनी हूँ और आर्थिक रूप से जीने के लिए तैयार महसूस कर रहा हूँ मैं और जादा पैसे कमाने के लिए लगातार कोशिश कर रहा हूँ और बहुत सारे पैसे कमा रहा हूँ पैसा मेरी तरफ आकरशित होता है और यह है मुझे ढूंड ही लेता है इस तरह के affirmation आपको रोज लिखना है और खुझ से बोलना है क्योंकि रोज आप खुझ से जो बोलते हो आप उस पर विश्वास करने लगते हो और जिस चीज़ पर विश्वास करते हो वह आपकी जिंदगी में हकीकत में होने लगता है affirmation की वजह से आप अपने negative belief system को positive belief system में बदल सकते हो जो पैसो को आकरशित करने का सबसे पहला और important step है और दूसरा step है visualize your wealth as you have already achieved it law of attraction का मतलब है जैसे ही आपकी सोच और belief system होता है आप उसी तरह की चीज़ों को आकरशित करते हैं अगर आप पैसों को आकरशित करना चाहते हैं तो आपको visualize करना होगा कि आप already बहुत सारे पैसे कमा रहे हो visualize करने का मकसद है कि आपके mindset में अच्छे बदलाव लाता है अगर आप सोचते हो कि आप केवल 15,000 रुपे की नौकरी करते हो इसी लिए आप कभी अमीर नहीं बन सकते तो आप अपनी इस बात को मान लेते हो कि आप कभी अमीर बन ही नहीं पाओगे लेकिन अगर आप ऐसा visualize करते हैं कि अगले साल आप एक लाक रुपिया कमा रहे हो या पाल साल के बाद आप करोणपती बनने वाले हो तो खुद को एक लाक रुपे कमाता हुआ देखकर आपको बहुत ही खुशी महसूस होती है और जब आप ऐसा visualize करते हो तो आपको अपने जिन्दगी में चैलेंज की जगा opportunities दिखने लगती हैं मुश्किलों की जगा अफसर दिखने लगते हैं आप ऐसे अफसर की तलाश करने लगते हो और आपको अपने आप में ऐसे अफसर मिलने शुरू भी हो जाते हैं जिसके से आप सच में एक लाक रुपे कमाने लगते हो और फिर चाहे हो आपका कोई नया बिजनस हो या कोई दूसरी नौकरी हो या कुछ और visualize करने का सबसे बड़ा फाइदा ये है कि इससे आपकी habits आपकी बात करने का तरीका आपकी सोच में अच्छे बदलावाते हैं और काम मे आपका focus बढ़ता है डेली visualize करने से आपको बहतरीन result मिलने लगते हैं तो चलिए अब third step की बात करते हैं थर्ड step है the universe will provide you more दोस्तों तीसरे step में Jan Canfield gratitude की importance को बताते हैं अगर आप इस universe से बहुत सारे पैसो को आकरशित करना चाहते हैं तो आपको अपने जिन्दगी में grateful रहना चाहिए जो भी चीज इस universe ने आपको दी है उसके लिए आपको gratitude महसूस करना चाहिए इस universe को thank you बोलना चाहिए law of attraction के अनुसार जितने पैसे आप कमाते हो अगर उसके लिए आप इस universe के शुक्रगुजार नहीं होते फील नहीं करते तो आप और जादा पैसे कमाने के लायक ही नहीं हो gratitude फील करने से आपकी body की vibration बढ़ती है और आप खुशी महसूस करते हैं positivity को आकरशित करते हैं और अपने जिन्दगी में positive लोगों को आकरशित करते हैं आपके जिन्दगी में सब कुछ अच्छा होने लगता है दोस्तो universe का नियम कहता है जिस पर आप focus करते हो वो बढ़ता जाता है तो दोस्तो इस वीडियो में हमने सीखा अगर आप सोचते हो कि आपकी जिन्दगी में बहुत पैसो की कमी है तो जिन्दगी में पैसो की कमी हमेशा बनी रहेगी जादा पैसो को आकरशित करने के लिए आपको अपनी सोच को बदलना होगा visualization की शक्ती का इस्तमाल करना होगा और आकरशित किये गए पैसो को हासिल करने के लिए आपको रोज gratitude महसूस करना चाहिए जो कुछ भी इस universe ने आपको दिया है उसके लिए आपको इस universe का धन्यवाद कहना चाहिए क्योंकि धन्यवाद कहने से आपको वे चीज और जादा मिलने शुरू हो जाएगी ऐसा करने से universe को ये संकेत मिलने शुरू हो जाते हैं कि आप हमेशा खुश रहते हो आप हार व्यक्त करते हो और आपको और जादा पैसे कमाने का मौका मिलना चाहिए तब आपको ऐसे मौके मिलने शुरू हो जाते हैं जो आपको बहुत जादा पैसे कमाने में मदद करते हैं तो दोस्तों अगर आप इन तीन स्टैप को फॉलो करते हो तो आप जल्दी से जल्दी अमीर बनने के साथ साथ हमेशा खुशाल जिन्दगी जी सकते हो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और कमेंट में जरूर लिखना एस साथी कमें ए भला एख में जरूनियो अमने काथ सामेशा आपदी मैं जरूस्तों